Hello friends, welcome to all again in biologclasses. And friends, today we will discuss about an important topic that is how to write examination copy of B.Sc. Agriculture exam. Okay students, तो आज हम बात करेंगे कि किस तरह से आप B.Sc. Agriculture के university एग्जामिनेशन में कॉपी को लिख सकते हैं और साथ ही मैं आपको कुछ tips एंड tricks भी बताऊंगा कि जिससे आप वन टू टू डेज़ में भी बिफोर डे, अ, जो आपका exam है उससे एक से दो दिन पहले भी आप एक अच्छी तैयारी के साथ एग्जामिनेशन दे सकते हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहें और जितने भी tips एंड tricks हैं उन सभी को फॉलो अप करेंगे तो डेफिनेटली श्योर है कि you will get the higher marks in one to two days. But इसके लिए ये नहीं है कि आपने फुल ऑन, अ, जो सेमेस्टर नहीं पढ़ा है और आप वन टू टू डेज़ पहले पढ़ेंगे तो ऑब्वियसली है कि ये चीज़ें आपके साथ एप्लीकेबल नहीं होंगी। ऑलमोस्ट आपको, अ, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट आपने सेमेस्टर में पढ़ा हो, वन टू टू डेज़ आपके बचे हैं, तो किन tips एंड tricks के साथ आप अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं, तो वो सब हम इस वीडियो में बात करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। सभी लोग जब इसको देखें तो मैं आप सभी को बताऊं कि आप लोग इसको देखते हुए उसको फॉलो अप भी करें और उसको अप्लाई भी करें, तभी जाकर आपको इसका बेनिफिट होगा। ओके, तो सबसे पहले मैं कुछ tips बताऊंगा कि जैसे कि आपका exam है तो उससे पहले आपको किस तरह से स्टडी करना है, तो उनके बारे में बात करेंगे। तो देखिए, ये कुछ tips हैं जो आपको बिफोर exam, अ, लर्निंग में हेल्प करेंगे। तो सबसे पहले क्या कीजिए कि read and learn major topics of syllabus. सबसे पहले आप अपने सिलेबस के जो मेजर टॉपिक्स हैं, हर एक पेपर के सिलेबस में कुछ मेजर टॉपिक होते हैं, कुछ माइनर टॉपिक होते हैं। सबसे पहले आप मेजर टॉपिक्स को पढ़ें जो आपके सिलेबस में हैं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द केसेस में मेजर टॉपिक्स से एग्जामिनेशन में दिखाई देते हैं। तो read and learn major topics of syllabus and must related to subject और कोर्स। याद रखना कि वो टॉपिक्स आपके सब्जेक्ट से ज़्यादा से ज़्यादा रिलेटेड होने चाहिए। जैसे कि अगर हम बात करें, मैं स्पेशली अपनी स्ट्रीम की बात करूंगा कि agriculture माइक्रोबायोलॉजी का सिलेबस है, तो agriculture माइक्रोबायोलॉजी में आप सभी को बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए, जैसे कि importance and scope of agriculture microbiology. तो यानी कि आपको रिलेटेड टॉपिक सबसे पहले लर्न करना है। ओके, इसके बाद नेक्स्ट है do practice for diagram. Diagram की प्रैक्टिस ज़रूर करें। कुछ प्रोसेस होती हैं जैसे कि साइकिल हो गई, फ्लो चार्ट हो गए, ठीक है, तो कुछ प्रोसेस होती हैं, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है, इक्वेशन है, तो उनकी प्रैक्टिस ज़रूर करें, क्योंकि वो प्रैक्टिस से याद होंगी, ना कि वो आपके लर्न करने से याद होगी। प्रैक्टिस ज़्यादा करोगे तो वो आपकी ज़्यादा से ज़्यादा याद होंगी, ठीक है। तो कोई भी टॉपिक है, अगर उसमें डायग्राम है, प्रोसेस है, फ्लो चार्ट है, तो उसकी प्रैक्टिस ज़रूर करें। और लास्ट में जो लाइन मैं आपको बताऊंगा अभी इन tips एंड tricks में, तो वो आपको इन सभी पे फॉलोअप लेना है। ओके, नंबर थर्ड पॉइंट है रिवाइज द इम्पोर्टेंट फैक्ट्स। सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जब आपका, अ, पूरा सिलेबस आप कब पढ़ लें तो उसके बाद आपको रिवाइज़ करने हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, जैसे कि कुछ साइंटिस्ट नेम है, साइंटिस्ट ने कुछ डिस्कवरी किया है, उनका डिस्कवरी ईयर क्या है, कुछ प्रोसेस हैं, तो उनको आपको क्या करना है, एक बार रिवाइज़ करना है। कुछ फिनोमिना है, किसने दिया था, क्या है उस फिनोमिना में, तो वो ही आपको याद करना है। For secure 1 marks in objective questions, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में आपके वही फैक्ट आते हैं जो आपके साइंटिस्ट से रिलेटेड हों, प्रोसेस से रिलेटेड हों, फिनोमिना से रिलेटेड हों, या डिस्कवरी कब हुई थी, ओके, इन सबसे। तो 1 मार्क्स के लिए आपको ये सब चीज़ें ज़रूर रिवाइज़ करनी है। नेक्स्ट है for long answer firstly understand the headings and sub headings. अगर आपको कोई टॉपिक लगता है बहुत बड़ा है और अच्छे से कवर अप, अ, जो है कम टाइम में आपको करना है, सबसे पहले उस टॉपिक को देखें कि उसका नाम क्या है, उसके बाद उसकी हेडिंग्स को देखें। जैसे कि एक मैं आपको टॉपिक के बारे में बताता हूँ कि सपोज़ करो क्वेश्चन आ गया अल्ट्रा स्ट्रक्चर ऑफ सेल, तो सेल के अल्ट्रा स्ट्रक्चर में इसने सेल के अल्ट्रा स्ट्रक्चर की बात करी, सबसे पहले सेल को पढ़ लो, सेल क्या है, उसके बाद सेल के ऑर्गन्स की हेडिंग याद करो कि सेल के ऑर्गन्स क्या-क्या हैं, फिर और उन ऑर्गन्स की 1 टू 2 लाइंस, एक से दो दो लाइन सभी की याद करो, ओके। तो इस तरह से अगर आप याद करेंगे तो 1 टू 2 पेजेस आप उसके correct point to point answer कर सकते हैं, ओके। तो यहाँ पर है कि लॉन्ग आंसर याद करने का तरीका यही है कि हेडिंग याद करो, फिर सब हेडिंग याद करो, फिर उनकी हेडिंग्स और सब हेडिंग्स के 1 टू 2 मीनिंग्स याद करो, यानी कि एक से दो दो लाइन में उनके मीनिंग्स याद करो। For short answer make a question bank of short questions. जैसे कि शॉर्ट आंसर्स होते हैं आपके, कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में आते हैं, उनके लिए आपको अपने सेमेस्टर टाइम से ही एक क्वेश्चन बैंक रेडी करना होता है। स्टूडेंट जैसे कि, अ, छोटे-छोटे क्वेश्चंस होते हैं, write short note on, write short note on, discuss about, तो इन सभी के लिए क्वेश्चन बैंक आपको तैयार करना है। उन क्वेश्चन बैंक की आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करनी है सभी क्वेश्चंस की मेड by योरसेल्फ, यानी कि वो क्वेश्चन बैंक आप ही ने बनाया है, अपने सिलेबस से बनाया है। तो इसका रीज़न बनाने का ये है कि आपको एग्जामिनेशन के टाइम हेडिंग्स ना याद करने की बजाय आप क्वेश्चंस के आंसर याद करोगे तो डेफिनेटली उस क्वेश्चन बैंक में आपके 150 टू 200 क्वेश्चंस भी होंगे या 100 से 150 क्वेश्चंस भी होंगे, तो आपको उन्हीं में से ही शॉर्ट क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में ज़रूर मिल जाएंगे। तो ये हार्ड स्ट्रगल और ये आपकी इस तरह की एक सक्सेस स्टोरी जो आपके एग्जामिनेशन में बहुत हेल्पफुल होगी। तो सभी लोग जो मैंने बताया है अपने अपकमिंग एग्जामिनेशन में इस चीज़ को ज़रूर फॉलो अप करें। और अगर हमारे इस चैनल पर आप नए हैं तो ये हमारा चैनल agriculture और बायोलॉजी के स्टडी के लिए है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो आपको पसंद आए लास्ट में तो लाइक करके ज़रूर जाना है, ओके।
इसके बाद कुछ चीज़ें हैं कि जो आपको exam से पहले नहीं करनी है, यानी कि 1 टू 2 डेज़ बिफोर आपको नहीं करनी है। टेंशन नहीं लेना है कि मेरे exam आ गए हैं अब मुझे क्या करना है। आपको सिर्फ उस एग्ज़ामिनेशन के बारे में सोचना है कि, अ, डे आफ्टर टुमारो या टुमारो मेरा exam है, उसी के लिए मुझे स्टडी करना है बस। उसके बाद आपको don't rush, जल्दबाजी ना करें, सिलेबस देखें, सिलेबस के टॉपिक्स देखें, यूनिट्स देखें कितनी है, टाइम के अकॉर्डिंग उसको डिवाइड करके major topic minor topic divide करके एक सेक्शन बांट लें। 80% अगर आप सिलेबस कवर अप करते हैं तो डेफिनेटली श्योर है कि 75 टू 80% मार्क्स आप एग्जामिनेशन में ले आएंगे, वो भी तब कि जब आपने सिर्फ 1 टू 2 डेज स्टडी किया हो। बट इसके लिए आपको पहले से ही कुछ क्लैरिटी एग्जामिनेशन की होनी चाहिए, सिलेबस की होनी चाहिए, तब आप 1 टू 2 डेज़ में अच्छी स्टडी कर पाओगे। Okay, don't go to the next topic before complete the first topic. मान लीजिए आपने एक टॉपिक स्टार्ट किया है, उस टॉपिक को आपने कंप्लीट ही नहीं किया और जल्दबाजी में उसके ओवरव्यू हेडिंग्स पढ़ के फटाफट से आपने सोचा कि याद हो गया और just go to the next. तो इस तरह से अगर आप स्टडी करेंगे, यानी कि एक को कंप्लीट नहीं किया दूसरे को ले लिया, तो ये क्या होगा, एक तरह से, अ, जैसे कहते हैं ना कि आधा पका हुआ फूड, ठीक है, तो हाफ बॉइल्ड फूड कहते हैं जिसको, या हाफ रोस्टेड फूड, तो ये इस तरह का हो जाता है आप सभी के लिए। तो इसलिए कम्प्लीटली उसको क्या करें, रोस्टेड करें, कम्प्लीटली बॉईल करें, कम्प्लीटली लर्न करें, तभी जाकर आपको डेफिनेटली श्योर है कि कोई टॉपिक अच्छे से लर्न होगा। इसके बाद don't strain your mind, अपने माइंड पर प्रेशर ना लें। इसके बाद कुछ tips एग्जामिनेशन हॉल के लिए अब मैं आपको बताऊं copy कैसे लिखते हैं। Tips for write copy in examination hall. सबसे पहले, सबसे पहला काम हर एक स्टूडेंट्स को याद रखना है, fill the entries in copy carefully in answer sheet. Answer sheet जैसे ही मिले, फ्री माइंड सारी एंट्रीज़ को अच्छे से फिल कीजिए। अगर नहीं आता है तो अपने इन्विजिलेटर से पूछिए, खुद से कोई भी एंट्री जल्दबाजी में गलत फिल ना करें। ओके, हो सकता है कि वो गलत एंट्रीज़ आपकी copy चेक ना हो या फिर आपकी copy, अ, होल्ड पे हो जाए, रिजल्ट आपका होल्ड हो जाए, तो उन सब चीज़ों से आपको बचना है। Read full question paper from free mind and choose the question that you like best. Suppose that examination में जो क्वेश्चन पेपर आया है उसमें आपके 15 क्वेश्चन हैं। 15 क्वेश्चन में आपको क्वेश्चन नंबर 12, 14, 15 बहुत अच्छे से आते हैं, तो सबसे पहले चूज़ कर लीजिए उन क्वेश्चंस को जो आपको सबसे पहले आता है। Okay, solve the question first that you are in comfort even it is not the last. देखो, ये है कि अगर आपका क्वेश्चन मान लो कि लास्ट में है सबसे और वही आपको सबसे पहले आता है, तो सबसे पहले लास्ट वाला ही अटैम्प्ट करें। अपनी कॉपी को अट्रैक्टिव बनाएं। मीन्स अट्रैक्टिव की आपको कोई क्वेश्चन है, आपने उसका एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छे से आता है, तो ऐसे आपके पास टू टू थ्री क्वेश्चंस हैं, तो वो टू टू थ्री क्वेश्चंस आपके वन टू थ्री फोर पेजेस तक भर सकते हैं, क्योंकि वो लॉन्ग क्वेश्चंस आपको आते हैं। तो जैसे ही आपकी जो आंसर होगी आंसर शीट, उसमें आपने बहुत अच्छे से एक्सप्लेनेशन दिया होगा, तो एग्जामिनर को वो अट्रैक्टिव लगेगी और वो आपकी कॉपी में इंटरेस्ट लेगा। ठीक है, तो इंटरेस्ट जब एग्जामिनर लेता है किसी कॉपी को चेक करने में, तो वो आपके लिखने के तरीके को, वो आपके सॉल्विंग आंसर के तरीके को, किस तरह से आपने जो है उसको सॉल्व किया है, ओके। और साथ ही साथ कि आपने क्वेश्चन के आंसर पैटर्न को कैसे बनाया। मान लो उसने कहा है give a brief account on photosynthesis, और आपने ब्रीफली समझाया ही नहीं, आपने एक शॉर्ट में एक पैराग्राफ टाइप पूरा एक्सप्लेन कर दिया, ये हो गया गड़बड़। ये कोई ब्रीफ अकाउंट नहीं था। आपको पूछा है give a brief account on photosynthesis, एक ही क्वेश्चन से सारों में अप्लाई कर लेना। सबसे पहले फोटोसिंथेसिस के बारे में बताओ, उसकी रिएक्शन लिखो, उसके बाद फोटोसिंथेसिस क्या होती है, उसके बाद फोटोसिंथेसिस के जो स्टेप्स होते हैं उनको लिखो, उसके बाद उसका इम्पोर्टेंस लिखो। तो ये होता है brief account of any topic. I hope आप सभी को वीडियो अच्छी लग रही होगी, क्योंकि वीडियो में मैंने अपने एक्सपीरियंस को आप सभी के साथ शेयर किया है। ओके, इसके बाद है use black and blue pen for answer the questions. देखो, सबसे पहली बात है कि हम जो है एग्जामिनेशन में मैंने बहुत देखा है अपने एक्सपीरियंस में कि बच्चे जो है एक ही पेन से पूरा आंसर कंप्लीट कर देते हैं, या तो ब्लू पेन हो गया, ब्लैक पेन हो गया। तो ऐसा नहीं करना है, आपको आंसर नंबरिंग ब्लैक पेन से डालनी है, हेडिंग आपको ब्लैक पेन से रखनी है, फिर उसका एक्सप्लेनेशन आपको ब्लू पेन से रखना है। तो ब्लैक ब्लू पेन का जो अट्रैक्टिव कॉम्बिनेशन होता है वो एग्जामिनर को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव करता है अपनी ओर, तो इसीलिए ब्लैक ब्लू पेन का यूज़ करें। नेक्स्ट है write answer point to point format. याद रखना कि पॉइंट टू पॉइंट अगर आप लिखोगे, जैसे कि आपने एक पॉइंट दे दिया photosynthesis is a process by which plants makes their food, तो ये आपका एक हो गया। इसके बाद नेक्स्ट आप पॉइंट लिखेंगे photosynthesis always occurs in plant. तो ये पॉइंट टू पॉइंट्स अगर आप लिखेंगे तो डेफिनेटली श्योर है एग्जामिनर आपकी कॉपी में इंटरेस्ट लेगा और आपके हर एक क्वेश्चन का अच्छे से एवोल्यूशन करके आपको फुल ऑन मार्क्स ही देगा। Don't write extra sentence that's not related to the answer. अपने उन आंसर में कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ कॉपी भरने के लिए ना लिखें। याद रखना, कॉपी भरने से नंबर नहीं मिलते हैं। अगर किसी को लगता है कि कॉपी भरने से नंबर मिलते हैं तो वो एग्जामिनर की थोड़ी सी जल्दबाजी होती है, जिससे वो फटाफट से देखता है बहुत ज़्यादा लिखा हुआ है, नंबर दे दिए जाते हैं। लेकिन अगर उस जल्दबाजी में उसकी नज़र आपके किसी अनरिलेटेड वर्ड्स पे पड़ गई तो वो उस अनरिलेटेड वर्ड से आपकी कॉपी को दोबारा चेक कर सकता है वहीं के वहीं, और फिर आपको ज़्यादा लिखना सारा बेकार हो जाएगा और आप सोचोगे इतना लिखा था नंबर फिर भी कम आए और बैक लग गई। तो इसका रीज़न यही है कि line to line, point to point लिखने की आदत डालें एग्जामिनेशन में। ओके, एक्स्ट्रा रिलेटेड ना लिखें। याद रखें। Next, make diagram with blue और ब्लैक पेन कॉम्बिनेशन। डायग्राम भी ब्लैक और ब्लू पेन से बनाएं। कुछ डायग्राम्स में आप पेंसिल का यूज़ कर सकते हैं। ओके, जैसे कि आप फ्लो चार्ट बनाते हैं, फ्लो चार्ट बनाने में आप ब्लैक और ब्लू पेन का यूज़ करें। और जैसे कि आप एक, अ, सपोज़ करो कि आप फ्लावर का डायग्राम बना रहे हैं, तो फ्लावर का डायग्राम आप ब्लैक ब्लू पेन से बनाएं। ओके, और उसके अंदर अगर आपको कुछ पार्ट्स बनाने हैं तो उसी के अंदर आप पेंसिल का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर आप, अ, डायग्राम बनाओगे कोई भी, तो मैं डेफिनेटली कहता हूँ कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी नंबर गेन करने में। ओके, तो ये सभी मेरे tips एंड tricks थे आप सभी के लिए कि एग्जामिनेशन से पहले कैसे पढ़ना है और एग्जामिनेशन के टाइम कॉपी कैसे लिखनी है। तो अगर आप सभी को वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, सभी फ्रेंड्स को शेयर करें ताकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा इसमें हेल्प मिले। और साथ ही साथ कुछ tips हैं कि जो आपको एग्जामिनेशन के टाइम नहीं करने हैं, यानी कि जब आप कॉपी लिख रहे हैं, डोंट वेस्ट द टाइम। अपने टाइम को ज़रा भी वेस्ट ना करें, क्योंकि आपको पता है लिमिटेड टाइम होता है, लिमिटेड टाइम में आपको पूरा एग्ज़ाम पेपर सॉल्व करना होता है। If a question doesn't come, don't be under unnecessary pressure. अगर सपोज़ कीजिए, uh, question paper have 15 questions and this time, uh, any question doesn't come to have, तो आपको नहीं आता है, तो अंडर प्रेशराइज मत होइए, मत होइए। आपको 14 क्वेश्चंस आते हैं, मीन्स आपको 90% पेपर आता है, तो उस 10% के लिए अपने आप को प्रेशराइज करोगे, प्रेशराइज करोगे तो वो हार्मोन्स रिलीज़ होंगे जो हार्मोन्स आपको क्या करेंगे, टेंस कर देंगे, परेशान कर देंगे, जिससे आपकी जो मेमोरी है उस पर इफेक्ट होगा और जो क्वेश्चंस आपको आते हैं आप उन्हें भी भूल जाओगे। तो सारा खेल हार्मोन का है। ओके, तो इसलिए प्रेशराइज नहीं होना है। एक दो क्वेश्चंस नहीं आता तो जितना आता है उतने को बहुत अच्छे से करें ताकि आपको अच्छे से अच्छे मार्क्स इसमें मिल सकें। Don't look here and there during exam time. देखो मैं आपको बताता हूँ, ये एक जनरल सा कंसेप्ट है जो बहुत देखा जाता है एग्जामिनेशन में कि बच्चा क्वेश्चन कर रहा है, उसके बाद वो, अ, अपने फ्रेंड को देख रहा है कि कौन लिख रहा है कौन नहीं लिख रहा है, देख रहा है कि टीचर इन्विजिलेटर क्या कर रहा है क्या कर नहीं कर रहा है। तो इन सब चीज़ों में टाइम वेस्ट करने से अच्छा है ज़्यादा से ज़्यादा अपने क्वेश्चन पेपर पे फोकस करें, ज़्यादा से ज़्यादा आंसरिंग करें। ओके, क्योंकि अगर आप मान लो इधर उधर देखने में आप, अ, थ्री आवर आपको मिलते हैं, उसमें से आपने फिफ्टीन मिनट इधर उधर देखने में कर दिए पूरे तीन घंटे में, तो आपको सिर्फ, अ, दो घंटे पैंतालीस मिनट यानी कि टू आवर फोर्टी फाइव मिनट्स का ही टाइम मिलता है। तो इसीलिए totally focus on your paper. Okay, write the paper in point to point format, use black and blue pen to make the answer and write the answer in attractive way. Okay, examiner attractive होगा आपकी कॉपी की ओर तो पॉइंट टू पॉइंट आंसर्स दिखेंगे, definitely you will get the higher marks by this trick. Okay, तो ये आज का हमारा वीडियो था। तो आप सभी को कैसा लगा और हमारी बताई हुई tricks tips आप सभी को कैसे लगे हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर किसी भी स्टूडेंट्स को agriculture और बायोलॉजी का ऑनलाइन कोचिंग चाहिए तो वो हमें इस कॉन्टैक्ट पर कॉन्टैक्ट कर सकता है। ओके, और साथ ही साथ आप सभी को बता दें कि हम आप सभी के लिए agriculture और बायोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड करते हैं और साथ ही साथ आप सभी की जो भी क्वेरीज होती है उसे हम सॉल्व आउट करते हैं। तो अगर आप सभी को हमारा जो चैनल है उसकी वीडियोस पसंद आती हैं तो सभी को लाइक करें, अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हमें सपोर्ट मिले और हम आपके लिए इससे भी best of the best video, जो भी प्रॉब्लम्स आपके स्टडी में आती हैं उनसे रिलेटेड वीडियो आप सभी तक लेकर आते रहेंगे। ओके, तो मिलते हैं ऐसी ही एक ज़बरदस्त नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.